अगर आपको इंजीनियर बनना है तो आपको पढ़ाई करनी पड़ती है, अगर आपको डॉक्टर बनना है उसके लिए आपको पढ़ाई करनी पड़ती है। मेरा सवाल यह है, अगर आपको अमीर बनना है तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, उसके लिए कौन सी पढ़ाई है, उसके लिए कौन सा कोर्स है? आप कहेंगे सर अमीर बनने का तो कोई कोर्स नहीं है, फिर अमीर बने कैसे? इंडिया में हर इंसान अमीर बनना चाहता है, बट अगर अमीर बनने के लिए हमें कुछ सिखाया ही नहीं जाएगा, कोई ट्रेनिंग ही नहीं दी जाएगी, तो हम अमीर बनेंगे कैसे? वेल, आज मैं आपको उसका भी रास्ता बताऊंगा। देखिए, हम अब अगर अपने स्कूल सिस्टम की बात करें, स्टार्टिंग में बच्चा नर्सरी के जी में स्कूल में एडमिशन लेता है, दो साल की पढ़ाई करता है, फिर चौदह साल फर्स्ट से लेकर ट्वेल्थ तक वो स्कूल में पढ़ाई करता है। History, geography, biology, physics, chemistry सब सिखाया जाता है, बट पैसे कमाने के ऊपर, Financial Education के ऊपर कुछ नहीं सिखाया जाता। इसीलिए ज़्यादातर हमारा जो यूथ है ना, वो एम्प्लॉयबल ही नहीं है, उसको नौकरी नहीं मिल सकती, क्योंकि उसने जो सीखा है ना उसके बेसिस पे उसे कोई नौकरी नहीं देगा। आपको नौकरी मिलती है जब आप किसी के लिए अपनी स्किल्स यूज करके आप सामने वाले को प्रोडक्टिविटी देते हैं। इनफैक्ट अगर आपको बिजनेस भी करना है तो भी आपको स्किल्स चाहिए। ये स्किल्स कहाँ से आएंगी, इसके ऊपर ध्यान क्यों नहीं दिया गया? दूसरी चीज़, पैसा कमाना है तो पैसे के बारे में सीखना पड़ेगा, वो कैसे सीखें? आज मैं आपको डेफिनेटली बताऊंगा तीन ऐसी चीज़ें, अगर आपको वो तीन चीज़ें आ जाती हैं तो आप कह सकते हो कि आप फाइनेंशियली एजुकेटेड हो चुके हो। एक और चीज़, finance के ऊपर आज से आपको ना अपनी क्यूरियोसिटी को बढ़ाना पड़ेगा, आपको सीखना पड़ेगा, finance के अकॉर्डिंग अपना टाइम लगाना पड़ेगा। अब वो आप कैसे लगाओगे? Well, there is a beautiful app जो आज ही हमारे वीडियो के एजुकेशन पार्टनर भी हैं, मैं आपको उनके बारे में बताना चाहूँगा। उस ऐप का नाम है probo. आपने probo के बारे में ऑलरेडी सुना भी होगा, ओपिनियन ट्रेडिंग के लिए बहुत ही अच्छी ऐप है। अब यहाँ पर मैं एक बार स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन कर देता हूँ so that I can show you exactly कि probo किस तरीके से आपकी हेल्प कर सकता है, and then I will tell you about कि आप किस तरीके से अपनी Financial Education के अंदर इजाफा कर सकते हैं। जैसे ही आप probo की ऐप पर जाएंगे, आपको यहाँ पे बहुत सारे ना टॉपिक्स दिखते हैं ऊपर ही, जैसे क्रिप्टो यहाँ पर आपको दिख रहा है। आपको क्रिप्टो के अकॉर्डिंग आप अगर ट्रेड करते हो क्रिप्टो के अंदर तो आपको इससे काफ़ी हेल्प मिलने वाली है। यहाँ पे finance डेली है, यहाँ पे finance है, मान लीजिए मैं finance खोल देता हूँ। अब जितने भी आपको यहाँ पे क्वेश्चंस दिखेंगे, यहाँ पे क्वेश्चंस आएंगे, उनके बारे में आप चाहें तो सर्च कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं। तो आप जब इन क्वेश्चंस के अकॉर्डिंग आप यहाँ पर देखते हो, आप यहाँ पे ओपिनियन ट्रेडिंग भी कर सकते हो, ऑल हो सकता है आप ट्रेड भी करते हो। अगर आप करेंसी ट्रेडिंग करते हो, यहाँ पर देखिए क्या लिखा है कि ग्रेट ब्रिटेन पाउंड और जापानीज येन, यहाँ पे उसका रेट जो है उसके बारे में एक सवाल पूछा गया है। सिमिलरली एलॉन मस्क की नेटवर्थ, नेटवर्थ के अकॉर्डिंग यहाँ पे बहुत सारे सवाल होते हैं। आपको कंपनी के मार्केट कैप के बारे में भी पता लगेगा, जैसे यहाँ पे नेटफ्लिक्स की मार्केट कैप के अराउंड एक क्वेश्चन है। इंडियन Stock Market की बात करते हैं, यहाँ पे गौतम अदानी और उनकी फैमिली की नेटवर्थ के लिए क्वेश्चन पूछा गया है कि क्या उनकी फैमिली की नेटवर्थ और उनकी नेटवर्थ 93.2 बिलियन डॉलर को क्रॉस करेगी शाम के 5 बजे 18 फरवरी को। सो आज हम जिस दिन ये वीडियो रिकॉर्ड करें एटीन ऑफ फरवरी है, आप इसे ऑल दो बाद में देख रहे होंगे। तो ये 4 घंटे में एक्सपायर होने वाला सवाल। अब कई सारे लोगों को लग रहा है कि उनकी नेटवर्थ क्रॉस नहीं करेगी 93.2 बिलियन डॉलर को। तो यहाँ पर देखिए 8.5 है, नो का रेट, और अगर आपको लगता है कि क्रॉस कर जाएगी तो आप यहाँ पे येस भी कर सकते हैं। अगर आप येस पे क्लिक करते हैं बाई चांस तो आपका इनपुट होगा थर्टी रुपीज़ और वो वन सेवेंटी रुपीज़ कमा सकते हो। और अगर आपको लगता है कि you are more accurate on your answer तो क्वांटिटी को बढ़ा भी सकते हो, तो आप उसके according you can win. In fact अगर आपने बीच में आपको लगा कि ऐसा नहीं होने वाला तो आप बीच में भी एग्जिट ले सकते हो, तो उससे आपका लॉस कम होगा। अगर आप क्रिप्टो के रिलेटेड आप जाते हैं, क्रिप्टो में आप इंटरेस्ट रखते हैं, तो यहाँ पे क्रिप्टो से रिलेटेड आपको क्वेश्चंस मिलेंगे, बिटकॉइन से रिलेटेड यहाँ पे अलग अलग पोलका डॉट, सोलाना, आप जिसमें भी ट्रेड करते हो आपको उसमें इंटरेस्ट है। सो मान लीजिए यहाँ पे क्वेश्चन है, क्वेश्चन ये है कि क्या फरवरी के अंदर बिटकॉइन का रिटर्न 18% से ज़्यादा होगा। अब यहाँ पे जो आपको एक एवरेज दिख रही है कि यहाँ पे साढ़े नौ हज़ार ट्रेडर्स यहाँ पे ट्रेड कर रहे हैं इस आंसर के लिए। यहाँ पे आपको दिख रहा है कि येस और नो का रेट क्या है। मान लीजिए आपको लगता है कि रिटर्न देगा तो आप येस पे क्लिक कर सकते हो, आपको लगता है नहीं देगा, क्योंकि आप जैसे नो पे क्लिक करते हो तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि आपका इनपुट है वन ट्वेंटी रुपीज़ और पोटेंशियल विन है एटी रुपीज़ का। आप जितने ज़्यादा श्योर हो अपने आंसर के लिए आप बढ़ा सकते हो। अब जैसे मैंने बोला, मान लीजिए आपको लगता है नहीं, क्यों नहीं लगता, आप इसके बारे में नीचे पढ़ सकते हो, इवेंट का ओवरव्यू, हर इवेंट का ओवरव्यू यहाँ पर आपको दिखेगा। प्लस आप पहले के रिटर्न्स भी देख सकते हो। नॉलेज मिल रही है ना कि जनवरी में 16.7% का यहाँ पे माइनस में गया रिटर्न, मतलब रिटर्न पॉजिटिव नहीं था। दिसंबर में उससे पिछले महीने में माइनस एटीन परसेंट, उससे पिछले महीने में माइनस सेवन परसेंट, तो बिटकॉइन लगातार नेगेटिव रिटर्न्स दे रहा है। तो आपको इसके बारे में भी हिस्ट्री भी पता लग रही है एंड फ्यूचर के अकॉर्डिंग आपको प्राइस भी दिख रहा है। देखो यहाँ पे कई सारे लोग जैसे ट्रेड कर रहे हैं, तो अगर लोगों को बीच में लगा कि ये 18% से ज़्यादा की रिटर्न दे सकता है तो येस के आंसर का रेट बढ़ गया। तो यहाँ पर जैसे ऑप्शन का रेट बढ़ता है, यहाँ पे ओपिनियन का भी रेट बढ़ रहा है, तो यहाँ पे आंसर का रेट भी बढ़ रहा है। अगर अभी बिटकॉइन अगर नीचे जा रहा है, मान लो करेक्ट हो रहा है, क्रैश हो रहा है, तो उसी क्वेश्चन का रेट भी कम हो जाता है। सो, अब अगर आप इस क्वेश्चन में ट्रेड करोगे तो होगा क्या, आप दिमाग लगाओगे, आप नेट पे पढ़ोगे, आप टेक्निकल एनालिसिस भी करोगे, तो अब आप कर क्या रहे हो, आपका सारा का सारा दिमाग finance के अकॉर्डिंग चल रहा है। एक चीज़ और है, मैंने आपको बीच में बताया था कि अगर कोई ऐसी ऐप होगी जिससे आप रेफर एंड earn करके भी पैसा कमा सकते हो, मैं आपको बताऊंगा। तो आप सिंपली यहाँ पे मेन्यू पे क्लिक करोगे एंड then आप रेफर एंड earn सेक्शन में जा सकते हो। आप जब रेफर एंड earn सेक्शन में जाओगे, what you will see कि आप यहाँ से किसी को भी अपना लिंक भेज सकते हो। आप जिस भी इंसान को रिकमेंड करोगे उस इंसान को पचास रुपये मिलेंगे और आपको रिकमेंड करने के पच्चीस रुपए मिलेंगे। तो ये भी अगेन एक probo का बेनिफिट है। अब मैंने आपको probo के मल्टीपल बेनिफिट्स तो बता दिए। अब probo को आप डाउनलोड कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में लिंक है, सिंपली उस लिंक से जाके आप डाउनलोड कर सकते हो, आपको एक्स्ट्रा बेनिफिट भी मिलेगा उस लिंक से जाके आप जब डाउनलोड करेंगे। अब हम आगे बढ़ते हैं। हमने बात करी थी कि आप किस तरीके से अपनी Financial Education को बढ़ाएंगे। तो एक तरीका तो यह है कि क्यूरोसिटी बढ़ा लो, सर्च करना शुरू कर दो, उन टॉपिक्स के अकॉर्डिंग अपना दिमाग लगाओ। अब तीन चीजें आपको मास्टर करनी है। नंबर वन, आपको सबसे पहले ये सीखना है कि पैसा कमाया कैसे जाता है, अर्निंग पर ध्यान देना है। पैसा या तो तब आएगा आप जब जॉब करते हो तो आप टाइम लगाते हो और टाइम को ट्रेड करके पैसा कमाते हो। सो टाइम जितना आप लगाओगे उतना आप पैसा कमाओगे, ये एक तरीका है। एक और तरीका है जिसे हम बोलते हैं लेवरेज करना। लोग आपके लिए काम करें। सो, लोग कब काम करते हैं? आपने किसी बिजनेसमैन को देखा होगा, उसके अंडर कई सारे लोग हैं जो उसके लिए काम कर रहे हैं, उनके अंडर भी लोग हैं। तो एक पूरा स्ट्रक्चर बना हुआ है, एक नेटवर्क बना हुआ है, और जब नेटवर्क काम करता है तो आपको पैसा आता है। ये एक तरीका है। इंटरनेट पे कई तरीके पैसा कमाने के। आप इसके अलावा बिजनेसेस में इन्वेस्ट करके भी आप पैसा कमा सकते हो, तो आप इन्वेस्टिंग भी सीख सकते हो। अब आपको सीखना क्या है, इंपॉर्टेंट चीज ये है कि पैसे कमाने के लिए आप कौन सा तरीका चूज करना चाहते हो for your life. Definitely you can use your skills, आप टाइम लगा के पैसा कमा सकते हो, बट अगर स्किल्स ही नहीं है तो, तो सबसे पहली चीज हुई पैसा कमाने के लिए हमें स्किल्स को डेवलप करना है। ऐसी स्किल्स जिसे यूज करके हम पैसा कमा सकें। बिजनेस करने के लिए भी स्किल्स चाहिए। तो आपको जैसे ही पता लगेगा आपको अपनी स्किल्स को डेवलप करना है, कौन सी स्किल जिस चीज के अंदर, देखो हर किसी के अंदर अलग टैलेंट होता है, आपके अंदर का कौन सा ऐसा टैलेंट है जिसे आप यूज कर सकते हो, प्रॉफिटेबल बना सकते हो। मान लीजिए आपको गिटार बजाना बहुत अच्छा आता है, तो क्या आप लोगों को गिटार बजाना सिखा सकते हो? उसके बाद बड़ा सोचो लेवरेज, क्या आपके अंडर भी गिटार के इंस्ट्रक्टर्स आके गिटार बजाना सिखा सकते हैं? आप एक इंस्टीट्यूट खोल सकते हो? क्या आप ऑनलाइन गिटार बजाना सिखा सकते हो? क्या आप कोई उसका कोर्स लॉन्च कर सकते हो? आप सोचो, और जैसे जैसे आप अपनी स्किल्स को यूज करोगे आप डेफिनेटली पैसा कमाओगे। और लेवरेज आपको जरूर समझना है। दूसरी चीज, investing is also a skill. आप जैसे जैसे पैसा कमा रहे हो उसे इन्वेस्ट कर रहे हो। इन्वेस्टिंग क्यों जरूरत है आपको भी थर्ड पॉइंट में समझ आएगा। तो नंबर वन पॉइंट, हमें पैसा कमाना है, पैसा कमाना सीखना है और उसके लिए अपनी स्किल्स को डेवलप करना है। अब दूसरी चीज यहां पर क्या आती है कि आप अपनी स्किल्स को डेवलप करने के साथ साथ आप जो पैसा कमाओगे उसे आपको सिक्योर करना है। लोग क्या करते हैं, पैसा कमाते हैं और तुरंत खर्च कर देते हैं, तो उनके पास कुछ बचता नहीं है। तो पैसे को सिक्योर करना, और जो मैंने बोला था तीसरा पॉइंट कि पैसे को ग्रो करना है और उसके लिए इन्वेस्टिंग सीखना बहुत जरूरी है। तो आपको तीन चीजें करनी है, अर्निंग, अपने पैसे को सिक्योर करना और पैसे को ग्रो करना। जिस दिन आपको ये तीनों चीजें आ गई उस दिन आप मान लीजिएगा कि आपकी Financial Education बहुत अच्छी है। और अगर आपको इन चीजों में, अ, अभी स्टार्टिंग तो अर्निंग से ही कर रहे हैं, आपकी अर्निंग अच्छी है नहीं है आपका बैंक बैलेंस बता देता है, अगर अच्छी नहीं है तो उसे ग्रो करो। पैसा आप कमा रहे हो, जॉब से कमा रहे हो, बिजनेस से कमा रहे हो, बचता नहीं है, तो आपको फाइनेंशियल मैनेजमेंट को सीखना पड़ेगा, फाइनेंशियल प्लानिंग को सीखना पड़ेगा। एंड पैसे को ग्रो करना नहीं आता तो उसी के ऊपर हम कई सारी वीडियोस बनाते रहते हैं। आप लगातार इस चैनल पे वो वीडियोस देख सकते हैं। तो इस चैनल को आप अभी के भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन पे क्लिक कर सकते हैं, जिससे आने वाली एक भी वीडियो आप मिस ना करें। और फेसबुक वीडियो देख रहे हैं तो हमें फॉलो कीजिए। इसके साथ साथ जैसे मैंने आपको probo के बारे में बताया, सो आज ही आप probo को डाउनलोड कर सकते हैं, link description and comment box में है। अब आपको मुझे कमेंट में इन तीनों चीजों का आंसर देना है। आप अपनी अर्निंग बढ़ाने के लिए क्या करने वाले हैं, अपने पैसे को सिक्योर करने के लिए क्या करने वाले हैं कि आपका पैसा आपकी जेब से निकले ना, जाए ना, बैंक अकाउंट खाली ना हो। और तीसरी चीज, पैसे को ग्रो करने के लिए क्या करने वाले हैं। तीनों चीजें आप नीचे कमेंट में लिखेंगे, जिससे बहुत सारे लोग आपके क्वेश्चन, जो आप इस क्वेश्चन का आंसर दोगे, आपके आंसर्स पढ़ेंगे तो वो इंस्पायर भी होंगे कि उन्हें भी क्या करना चाहिए। फाइनली इस वीडियो को शेयर कीजिएगा क्योंकि लोगों तक ये इंफॉर्मेशन पहुंचे। I will see you in the next video. Again, Probo का लिंक डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में, you can download right now and you go self made.